तो हेलो Friends, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है moto G eighty four five G mobile phone, और आज हम बात करने वाले हमारा जो फ़ोन है इसके अंदर fingerprint एंड इसके फेस लॉक के बारे में। आप किस तरीके से इसके अंदर fingerprint और फेस लॉक लगा सकते हो। तो मैं सबसे पहले क्या कर लेता हूँ, मेरा जो फ़ोन है उसे मैं एक्टिव कर लेता हूँ। फ़ोन को एक्टिव करने का अब हमें क्या करना है, हमारा जो फ़ोन है fingerprint के लिए सेटिंग के ऑप्शन में आ जाना है। आप यहाँ से डायरेक्ट सेटिंग के ऑप्शन में भी आ सकते हैं, नहीं तो आप ऊपर आप नोटिफिकेशन का जो सेक्शन है यहाँ से भी आप सेटिंग के ऑप्शन में जा सकते हैं। तो हम यहीं से चले जाते हैं सेटिंग के ऑप्शन में। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा security and privacy. Security and privacy के सेक्शन पे आपको कर देना है क्लिक। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के सेक्शन पे क्लिक करते से आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस वगैरह दिख जाएंगे। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले लॉक लगाना है। तो हम स्क्रीन लॉक पे क्लिक कर लेते हैं। मैं स्क्रीन लॉक पे क्लिक कर देता हूँ। ये आपसे पूछेगा कि आप कौन सा लॉक जो है लगाना चाहते हैं, ठीक है ना। अभी देख सकते हैं स्वाइप पर सेट है, हम पैटर्न या पिन या पासवर्ड कुछ भी आप लगा सकते हो। तो मैं पैटर्न लगा देता हूँ। जो पैटर्न हम अधिकतर हर फ़ोन में यूज़ करते हैं वही पैटर्न हम लगा देंगे, जो अधिकतर हर जगह यूज़ किया जाता है। इसके बाद ये आपसे पूछ रहा है यदि आपकी डिस्प्ले ऑफ हो जाती है तो आप कुछ तरह की नोटिफिकेशन देखना चाहेंगे। जैसे कोई भी नोटिफिकेशन आती है व्हाट्सअप की, इंस्टाग्राम की, क्या चाहते हैं लॉक के मेन स्क्रीन पे आपको दिखाई दे, तो आप उस इस वाले फर्स्ट वाले सेक्शन पे क्लिक कर सकते हैं, show all notification on the lock screen. अगर आप चाहते तो ये कर सकते हैं। फिर अगर आप चाहते हैं नहीं, show sensitive content only the unlocked, अगर कुछ सेंसिटिव कंटेंट है तो उसे आप अनलॉक कर दीजिए, वो दिख सकते हैं। बाकी don't show notification at all, कोई सी भी नोटिफिकेशन आपको शो नहीं करनी चाहिए, तो आप नीचे वाले पे क्लिक कर सकते हैं। बाकी हम जैसा है वैसे ही कर देते हैं, हमें कोई नोटिफिकेशन से कोई दिक्कत नहीं है। डन के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। तो Friends आपने लॉक लगा लिया है। अब क्या करना है, हमें हमारा fingerprint वगैरह लॉक भी लगाना है। तो हम आ जाते हैं डिस्प्ले लॉक के सेक्शन में। डिस्प्ले लॉक के सेक्शन पे क्लिक कर दिया, इसके अंदर आपको काफ़ी सारे लॉक्स मिल जाएंगे। तो देख सकते हैं fingerprint और फेस लॉक का दोनों का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं मैं पैटर्न तो लगा ही चुका हूँ। इससे पहले हमने काफ़ी चेंजेस, अगर आप डायरेक्ट ये, ये वाला ऑप्शन fingerprint ही लगाना चाहते हो तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, बट अब हम fingerprint वाले सेक्शन पे क्लिक कर देते हैं कि हमने पैटर्न जो है पहले से क्रिएट कर लिया था, तो आपको सिर्फ वो पैटर्न डालना है जो आपने पैटर्न क्रिएट किया था। मैंने क्रिएट कर लिया था तो मैंने जो है पैटर्न क्रिएट कर लिया था, तो मैंने वो पैटर्न जो है वो एंटर कर दिया है। अब बाकी सेटअप पे क्लिक करना है और अभी आप देख सकते हैं थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है ना, यूजिंग स्क्रीन प्रोटेक्शन, और हम जो है fingerprint लगा देते हैं। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं मैं fingerprint लगा रहा हूँ।
एक ही सिंगल थंब लगाऊंगा ताकि पता चल सके कितना फास्ट एक्टिव हो रहा है, सेंसिटिविटी कैसी क्या वर्क कर रही है इसकी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी जो फिंगर है वो ऐड हो चुकी है। अगर आप कोई और फिंगर भी ऐड करना चाहते हैं, नीचे जो आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऐड अनादर, तो जैसा कि आप देख सकते हैं नीचे आपको ऐड अनादर फिंगर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और दूसरे साइड डन का दे रहा है। अगर आप कोई और फिंगर ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं फिंगर को, नहीं तो मैं डन पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि मुझे अब कोई फिंगर ऐड नहीं करनी। डन के ऑप्शन पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं मैंने fingerprint लगाया। ये हमारी फिंगर कौन सी है ये शो भी कर रहा है। अगर किसी अदर फिंगर को भी आपने लगाया हो तो आप सही जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे तो शो कर जाएगा कि कौन सी फिंगर लगी हुई है, ठीक है ना। बाकी Friends फिंगर के जस्ट नीचे आप देख सकते हैं आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, एनिमेशन स्टाइल। एनिमेशन स्टाइल के हिसाब से आप देख सकते हैं आपके जो fingerprint है उसके अंदर कैसा एनिमेशन स्टाइल होना चाहिए। इसके अंदर जो आपका ऑप्शन है रीडायल वेब्स का मिल रहा है, उसके बाद फिर बूम रिंग का ऑप्शन आ रहा है, फिर आप देख सकते हैं क्रोमा डायलर का ऑप्शन आ रहा है। तो ये फर्स्ट वाला ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी अब फेस लॉक भी मैं लगा लेता हूँ साथ में, फिर साथ में ही चेक कर लेंगे दोनों को। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे सेटअप वाले पे सेक्शन पे क्लिक करना है, सेटअप। अब मैं अपना जो फेस है वो इसमें ऐड कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं हमारा जो फेस है वो ऐड हो चुका है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, डन कर देना और हमारा जो फेस लॉक है वो लग चुका है। अब हम चेक कर लेते हैं fingerprint और फेस लॉक हमारा कैसा क्या वर्क कर रहा है। तो ये हमारा देख सकते हैं fingerprint का सेक्शन आ गया है। तो मैं fingerprint लगा देता हूँ। fingerprint लगाते से ही हमारा जो फ़ोन है वो एक्टिव हो गया है। मैं दिखा देता हूँ fingerprint लगा के। अभी आप देख रहे हैं मैं फटाफट fingerprint, मैं पहले थोड़ी सी इसकी ब्राइटनेस और कम कर लेता हूँ और fingerprint देख सकते हैं मैं लगा दे रहा हूँ। जैसे मतलब मैं टैप कर रहा हूँ उसके बाद जस्ट 0.1 सेकेंड से भी कम टाइम के अंदर जो ये एक्टिव हो जा रहा है, इसके जो सेंसर्स हैं वो वर्क कर रहे हैं, देख सकते हैं। और अब हम फेस लॉक और देख लेते हैं। देख सकते हैं मेरे फेस लॉक से हमारा जो फ़ोन है वो कितनी फास्ट वर्क कर रहा है। देख सकते हैं fingerprint और इसका फेस लॉक काफ़ी बढ़िया वर्क कर रहा है। जैसा कि अभी आप देख ही सकते हैं मैंने fingerprint और फेस लॉक दोनों ही लगा दिए हैं। अगर आप, आप हटाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, किसी अदर प्रोसेस में जाने की ज़रूरत नहीं, सेटिंग के ऑप्शन में आ जाइएगा। सेटिंग के ऑप्शन में आने के बाद आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का सेक्शन वहाँ पर है, वहाँ पे मिल जाएगा। इसके अंदर आपको स्क्रीन का सेक्शन मिल जाएगा, इसके अंदर आपको स्क्रीन लॉक का सेक्शन मिल गया। इस पर आपको आपका पैटर्न एंटर करना है और स्वाइप वाले सेक्शन पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो नन पे चाहे तो नन पे कर सकते हैं। कभी कभार क्या होता है आप लोग नन पे क्लिक कर देते हो और आपकी स्क्रीन भी ऑफ नहीं होती, तो आप स्वाइप वाले सेक्शन पे क्लिक कर दीजिए और लॉक वगैरह इधर से डिलीट हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा लॉक भी हट चुका है, fingerprint लॉक और फेस लॉक सारे हट चुके हैं। अगर आप पर्टिकुलर एक एक चीज़ को हटाना चाहते हैं तो आप हटा सकते हैं, नहीं तो आप एक ही बार में सारे लॉक्स हटा सकते हैं इस तरीके से, जैसे अभी हमने लॉक हटा दिए। और देख सकते हैं हमारे जो फ़ोन है इसके अंदर स्वाइप लॉक आ गया है। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में fingerprint और फेस लॉक लगा सकते हैं moto g84 5g mobile phone के अंदर। fingerprint जो है काफ़ी बढ़िया वर्क कर रहा है, जो इसका इन डिस्प्ले fingerprint है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया वर्क कर रहा है।
तो हेलो Friends, तो ये वीडियो कैसी लगी आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। बाकी ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और Topic के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।